दोस्तों, क्या आप टैली पर काम करते हैं या फिर टैली के स्टूडेंट हैं? तो दोनों ही सिचुएशन में ये इन्फॉर्मेशन आपके बहुत ही काम आने वाली। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि टैली प्राइम ने 21 जुलाई 2023 को एक और नया लेटेस्ट वर्जन अपडेट किया है जिसका नाम है टैली प्राइम 3.0.1। टैली प्राइम ने अभी हाल ही में एक और वर्जन लॉन्च किया था जो था टैली प्राइम 3.0, और अब टैली प्राइम ने 3.0.1 को लॉन्च कर दिया है। क्या आप जानते हैं इन दोनों में डिफरेंस क्या है? इस वर्जन में कुछ भी नया अपडेट नहीं आया है, जबकि टैली प्राइम के 3.0 के वर्जन को सुधारा गया है और रिलीज किया गया है tally prime 3.0.1। Tally prime के 3.0 वाले वर्जन में लोगों को बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ता था, जैसे कि ई इनवॉइसिंग बनाते समय या फिर जीएसटी ई रिटर्न फाइल करते समय। जब भी जीएसटी रिपोर्ट तैयार की जाती थी या फिर ई इनवॉइस बनाया जाता था तो उसमें कई तरह की प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता था, जैसे ई इनवॉइस और जीएसटी रिपोर्ट जब भी हम जीएसटी को फाइल करते थे तो उस समय एचएसएन कोड या फिर जीएसटी R3B errors दिखाई देता था और यह भी पता नहीं चलता था कि आखिर ये एरर है क्या, जिसकी वजह से लोग परेशान होकर टैली के पुराने वाले वर्जन पर मूव होने लगे थे। इसलिए टैली प्राइम ने इसका एक लेटेस्ट वर्जन लॉन्च किया है जो है टैली प्राइम 3.0.1। टैली प्राइम ने इसमें दावा किया है कि इसमें लोगों को किसी भी तरह की कोई भी परेशानी का सामना नहीं करना होगा और अगर कोई एरर आता भी है तो उसकी पूरी इंफॉर्मेशन टैली के इस वर्जन में दिखाई देगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हम टैली प्राइम की ऑफिशियल वेबसाइट पर हैं और यहाँ पर आप देखेंगे कि टैली प्राइम ने जो लेटेस्ट वर्जन यहाँ पर रिलीज़ किया है इसके अंदर जिन चीज़ों को सुधार किया गया है, सबसे पहले आप देखेंगे यहाँ पर ई इनवॉइस को हाईलाइट किया गया है, यानी सबसे ज़्यादा जो सुधार किया गया है वो ई इनवॉइस के अंदर सुधार किया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं easy correction of e invoicing details, जिसके अंदर आप देखेंगे यहाँ पर ये चार तरीके के एरर्स रिप्रेजेंट होते थे, जिसमें इनवैलिड स्टेट का एरर हुआ करता था या फिर स्टेट पिन कोड का एरर हुआ करता था, एचएसएन और सैक कोड का एरर हुआ करता था या फिर इनवॉइस नंबर का एरर हुआ करता था। तो टैली ने इन सभी पर अच्छी तरीके से काम किया है और इसके नीचे आप देखेंगे यहाँ पर e invoicing with billed quantity and actual quantity के ऊपर भी इन्होंने काम किया है। इसके नीचे की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देखेंगे ई इनवॉइस फॉरेन पार्टीज के ऊपर भी इन्होंने काम किया है ताकि किसी भी तरीके का कोई भी एरर यहाँ पर रिप्रेजेंट ना हो। अगर किसी तरीके का कोई एरर रिप्रेजेंट भी होता है तो उसकी इंफॉर्मेशन आपको दिखाई दे जाएगी, जिसे आप खुद से ठीक कर पाएंगे। इसके अलावा आप यहाँ पर देखेंगे dispatch from details e invoice.
इसके ऊपर भी टैली ने काम किया है। नीचे की तरफ अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देखेंगे ईवे बिल के ऊपर भी टैली ने काम किया है। ईवे बिल को लेकर के भी बहुत सारे एरर्स यहाँ पर आते थे जिसके ऊपर भी टैली ने काम किया है। यहाँ नीचे की तरफ अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे ई इनवॉइसिंग विदाउट UOM के बेस पर भी इन्होंने काम किया है। यहाँ पर आप देखेंगे party GST IN UIN पर भी इसने काम किया है। इसके नीचे की तरफ अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देखेंगे GST को भी इन्होंने हाईलाइट किया है और GST के अंदर इन्होंने HSN और सैक कोड को हाईलाइट किया हुआ है कि इस पर इन्होंने काम किया है कि कस्टमर्स को किसी भी तरीके का कोई भी प्रॉब्लम फेस ना करना पड़े। जेसन फाइल जब भी हम बनाते थे और उसे GST R3B के लिए जब भी हम फाइल करते थे तब भी बहुत सारे एरर्स यहाँ पर आते थे, तो उससे रिलेटेड भी यहाँ पर काफ़ी सारा काम किया गया है। तो यहाँ पर आप देखेंगे रिलेटेड टॉपिक्स भी आपके सामने नीचे दिखाई देंगे। इस पर क्लिक करके आप चेक कर सकते हैं कि टैली प्राइम ने कितने सारे नए अपडेट इस वर्जन में किए हैं। तो चलिए अब हम आपको बताते हैं कि आप टैली प्राइम का latest version tally prime release 3.0.1 को किस तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं और किस तरीके से इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो इसके लिए आप यहाँ पर होम बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर होम बटन पर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर डाउनलोड टैली प्राइम का एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा, या तो फिर आप डायरेक्टली गूगल पर जाइए, यहाँ पर आपको टाइप करना है टैली सॉल्यूशन। टैली सॉल्यूशन जैसे आप टाइप करेंगे तो टाइप करने के बाद सबसे ऊपर आप देखेंगे टैली सॉल्यूशन की ऑफिशियल वेबसाइट आपको दिखाई देगी। इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर टेक अ ट्रायल का एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा। यहाँ पर आपको क्लिक नहीं करना है, आपको जाना है यहाँ पर डाउनलोड वाले ऑप्शन पर। डाउनलोड पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने tally prime release 3.0.1 version आपको यहाँ पे दिखाई देगा। और इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं टैली प्राइम एडिट लॉग का 3.0.1 वर्जन आपको यहाँ पे दिखाई देगा। टैली प्राइम एडिट लॉग होता क्या है इसके बारे में मैंने पहले भी वीडियो बनाई हुई है, आप इसे जाकर देख सकते हैं या फिर मैं आई बटन पर आपको इसका लिंक दे दूंगा, आप जाकर देख सकते हैं कि टैली प्राइम एडिट लॉग और टैली प्राइम 3.0.1 में आखिर क्या डिफरेंस है। तो फिलहाल हम यहाँ पर टैली प्राइम के 3.0.1 वाले वर्जन को यहाँ पर डाउनलोड करेंगे। तो यहाँ पर आपको डाउनलोड वाले बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप डाउनलोड बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपकी डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगी और डाउनलोडिंग स्टार्ट होने के बाद आप इसे किस तरीके से इंस्टॉल कर सकते हैं मैं वो भी आपको अभी बताऊंगा। तो पहले हम इसे डाउनलोड होने देते हैं। तो आप देखेंगे हमारा जो सेटअप है यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है। अगर आप चाहें तो डायरेक्टली इस पर क्लिक करके भी इसे इंस्टॉल कर सकते हैं और या फिर आप डायरेक्टली डाउनलोड पे जा करके वहाँ से भी इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो मैं बेसिकली यहाँ पर जैसे क्लिक करूँगा तो आप देखेंगे यहाँ पर हमारे सामने एक नोटिफिकेशन आएगी। इस नोटिफिकेशन में आपको इसे येस करना है। येस करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपको इंस्टॉल का एक ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर इंस्टॉल वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पर टैली प्राइम का जो लेटेस्ट वर्जन है आप देख सकते हैं tally prime three point 3.0.1 वर्जन यहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है। अब आपको स्टार्ट करने के लिए यहाँ पर स्टार्ट टैली प्राइम पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपका ये जो सॉफ्टवेयर है वो यहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है और यहाँ पर ये ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, इसे यहाँ से एक्सेप्ट करना है। एक्सेप्ट करने के बाद आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर चार इन्फॉर्मेशन आपको दिखाई देंगी। तो सबसे पहला ऑप्शन अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर है try it for free educational, यानी अगर आप इसे सीखने के पर्पस के लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको सबसे पहला ऑप्शन यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे जो आपका सेकंड ऑप्शन है वो है यूज लाइसेंस फ्रॉम नेटवर्क। अगर आप इसे नेटवर्क के साथ जोड़ना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर सेकेंड ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा। या फिर अगर आपके पास पहले से ही टैली प्राइम का सॉफ्टवेयर है और आप उसे रीएक्टिवेट करना चाहते हैं, यानी पहले से ही आपने टैली प्राइम का कोई लाइसेंस ले रखा है और आप यहाँ पर उस लाइसेंस को एग्जिटिंग करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको इस पर क्लिक करना होगा। या फिर आप एक न्यू यूज़र हैं और पहली बार टैली को यहाँ पर परचेज कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको एक्टिवेट न्यू लाइसेंस पर क्लिक करना होगा। तो फिलहाल हम इसे एजुकेशनल पर्पस के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं तो यहाँ पर हम सबसे पहले वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर हमारे सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाएगा और इसके बाद हम यहाँ पर क्रिएट कंपनी पर क्लिक करेंगे। क्रिएट कंपनी पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे हमारे सामने कुछ इस तरीके का फॉर्म ओपन हो जाएगा और यहाँ पर हम अपनी कंपनी की जितनी भी फर्दर डिटेल्स हैं वो यहाँ पर टाइप करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं अपनी कंपनी का नाम। मान लीजिए हमने अपनी कंपनी का नाम टाइप कर दिया excel infotech और उसके बाद मेलिंग नेम में आपको सेम नाम रहने देना है। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर एड्रेस का एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा। तो यहाँ पर हमारा जो एड्रेस है, जहाँ पर भी हमारा एड्रेस है इस कंपनी का, उसको यहाँ पर हमें टाइप करना होगा। तो हम यहाँ पर फटाफट अपना एड्रेस टाइप कर देते हैं। एड्रेस टाइप करने के बाद हम नीचे आ जाते हैं स्टेट में और यहाँ पर अपने स्टेट को सिलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप दिल्ली को सिलेक्ट कर लीजिए। दिल्ली सिलेक्ट करने के बाद जैसे आप एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे कंट्री यहाँ पर अपने आप सिलेक्ट हो जाएगी। पिन कोड आप यहाँ पे डाल सकते हैं, तो हम यहाँ पर अपना पिन कोड टाइप कर लेते हैं। इसके बाद अगर आपके पास टेलीफोन नंबर है तो आप यहाँ पर टाइप कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर अपना टेलीफोन नंबर भी टाइप कर देते हैं और इसके बाद आप यहाँ पर कंपनी का मोबाइल नंबर टाइप कर दीजिए। तो एग्जाम्पल के लिए हम यहाँ पर कंपनी का मोबाइल नंबर टाइप कर देते हैं। मोबाइल नंबर को टाइप करने के बाद यहाँ पर अगर आपके पास फैक्स नंबर है तो आप यहाँ पर फैक्स नंबर भी टाइप कर सकते हैं। तो एग्जाम्पल के लिए हम यहाँ पर एक फैक्स नंबर, कोई रैंडमली नंबर यहाँ पर टाइप कर रहे हैं। तो यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए हम रैंडमली यहाँ पर कोई भी ईमेल आईडी टाइप कर दे रहे हैं। ईमेल आईडी को टाइप करने के बाद अगर आपके पास वेबसाइट है, यानी आपकी कंपनी की वेबसाइट है, तो आप यहाँ पर अपनी वेबसाइट को भी फिल कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर अपनी वेबसाइट का लिंक फिल कर दे रहे हैं, यानी अपनी वेबसाइट का जो भी हमारा यूआरएल है वो यहाँ पर हम टाइप कर दे रहे हैं।
और उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे फाइनेंशियल ईयर बिंग फ्रॉम, यानी आपकी जो फाइनेंशियल ईयर की स्टार्टिंग है वो किस डेट से हो रही है, यानी किस ईयर से हो रही है, वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। तो ध्यान रहे यहाँ पर आपका जो डेट होगा फर्स्ट अप्रैल ही होगा, सन आप बदल सकते हैं, यानी करंट में अगर आप इसे यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पर करंट का सन आपका यहाँ पर रहेगा और मंथ आप यहाँ पर बदल नहीं सकते हैं। आपको फर्स्ट अप्रैल 2023 या 2022 यही रखना होगा। इसके नीचे की तरफ आप देखेंगे आपको एक और ऑप्शन दिखाई देगा बुक बिंग फ्रॉम, यानी आप जो एंट्री स्टार्ट कर रहे हैं वो किस डेट से कर रहे हैं। तो यहाँ पर दोनों ही सिचुएशन में सेम डेट रहने वाली है, तो यहाँ पर हम कोई भी छेड़खानी नहीं करेंगे, सेम डेट को रहने देंगे। उसके बाद यहाँ पर एंटर करेंगे। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर जैसे ही हमने इंडिया सेलेक्ट किया था तो हमारा जो करेंसी सिंबल है वो यहाँ पर रुपीज़ का सिंबल आपको दिखाई देगा। और उसके नीचे फॉर्मल नेम की अगर हम बात करें तो आईएनआर हमारा जो फॉर्मल नेम है वो भी आपको यहाँ पे दिखाई देगा। तो यहाँ पर आप इसे एंटर एंटर करके सेव कर सकते हैं और यहाँ पर आप इसे एक्सेप्ट कर लीजिए। एक्सेप्ट करने के बाद आप देखेंगे कि यहाँ पर कुछ फीचर्स आपको दिखाई दे रहे हैं। तो इसके लिए आपको यहाँ पर बैक स्पेस दबाना है। बैक स्पेस जैसे ही आप प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आपको इसे येस करना होगा। येस करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर शो ऑल फीचर का एक और ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है जो यहाँ पर नो है। तो इसके लिए हम वापस से बैक स्पेस प्रेस करेंगे और यहाँ पर इसे भी हम एक्टिवेट कर देंगे। इसे एक्टिवेट करने के बाद आप नीचे आ जाइए। नीचे आने के बाद यहाँ पर आप अपना जीएसटी नंबर फिल कर सकते हैं। जैसे ही हम इसे एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आपको स्टेट आपका दिखाई देगा और यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने तीन ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं, रेगुलर, कंपोजिशन और रेगुलर SEZ। तो यहाँ पर फिलहाल हम यहाँ पर रेगुलर को सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप अपना जीएसटी नंबर टाइप कर दीजिए। जीएसटी नंबर टाइप करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर जीएसटी R1 का एक ऑप्शन आपके सामने रिप्रेजेंट हो रहा है, जिसमें हम यहाँ पर मंथली सेलेक्ट करेंगे, क्योंकि अगर आप इसे मंथली भी कर रहे हैं यानी आप अपनी जीएसटी R1 को कब फाइल करेंगे, मंथली या क्वार्टरली, तो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम मंथली को सेलेक्ट करेंगे और नीचे की तरफ आप देखेंगे आपको यहाँ पर एक और ऑप्शन दिखाई देगा, create another GST registration for the company. इस फीचर के बारे में हम आपको अगली वीडियो में बताएंगे कि आप एक ही कंपनी में मल्टीपल जीएसटी नंबर्स यानी मल्टीपल ब्रांचेस को कैसे एडजस्ट कर सकते हैं, एक ही साथ आप कैसे इसे मैनेज कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम इसे यहाँ पर एक्टिवेट करेंगे, इसे येस करेंगे। तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा अनेबल मल्टीपल एड्रेसेस का। तो इसके बारे में हम अगली वीडियो में बात करेंगे, जिसके अंदर हम आपको बताएंगे कि आप किस तरीके से अपनी एक कंपनी के अंदर ही बहुत सारी ब्रांचेस क्रिएट कर सकते हैं अलग-अलग जीएसटी नंबर और अलग-अलग एड्रेसेस के साथ। तो इसके बाद हम यहाँ पर फिलहाल इसे कंट्रोल ए करके या फिर आप एंटर एंटर करके सेव कर सकते हैं। तो आप देखेंगे यहाँ पर हमारी कंपनी क्रिएट हो चुकी है। तो इस तरीके से आप टैली प्राइम के 3.0.1 वर्जन को यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।